हमास ने इसराइल पर पूरी प्लानी के साथ हमला किया इसराइल ने भी जवाबी कारवाई की लेकिन अब तक हमास पर हावी नहीं हो पा रहा गाजा से हमास हजारों रोकेट दाग रहा है इसकी तिवर्ता इतनी जादा है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम भी नाकाम साबित हो रहा है ऐसे में इसराइल ने चरम पंथी संगठन की कमर तोने की त्यारी कर ली है हमास के नेट्वर को द्वस्त करने के लिए इसराइल ने एक हिट लिस्ट त्यार की है ये हिट लिस्ट हमास कमांडरो की है जिने धीरे धीरे मौत की नीन सुलाया जाएगा गाजा पट्टी से लगातार हो रहे रॉकेट के हमलों का सामना कर रहा इसराइल अब हमास के कमांडरों का खात्मा करने का मन बना चुका है इसके लिए इसराइली डेट स्क्वाइट त्यार किये गए है ये दस्ते एक एक कर इन कमांडरों को निशाना बनाएंगे जिस तरहां पस्चमी देशों ने ISISIS की कमांडरों के साथ किया था डेली मेल के एक रिपोर्ट के मताबिक एक इसराइली एदिकारी ने खुद इसकी पुष्टी की है इसराइली सुरक्षय एजेंसियां काजा के बाहर हमास के ठिकानों का पता लगाने में चुटी है इसके लिए अन्य देशों की भी मदद मांगी जा रही है इससे पहले इसराइल ने अमेरिका ने लेबलान सीमा की जानकानी मागी थी बताया जा रहा है कि अब इसराइल कतर और अन्य इसलामिक देशों पर दबाव डालने जा रहा है जिसने हाल ही में हमास को करोरो डॉलर का दान दिया था इस्राइल का दवा है कि कतर की राजदानी दोहा में हमास का प्रमुक इसमाईल हनी ए का घर है इस्राइल की हिटलिस में सबसे उपर हमास प्रमुक इसमाईल हनी ए है जिसने इस्राइल पर हुए इस हमले को अलक्सा फलर्ड नाम दिया था और अपनी जमीन और अपने कैदियों को मुक्त करवाने तक लड़ाई जारी रखने का संकल्प लिया था इस्राइल की ओर से जो सूची में यहमास इन्वार का नाम भी शामिल है जो गाजा में हमास का प्रमुक कमांडर है सूची में तीसरा नाम हमास के सरगना मुहमद ठैफ का है जो खसर नाम बदल कर रहता है खास बात यह है कि इस्राइल पहले भी पांच बार मुहमद डैफ को मानने की कोशिच कर चुका है और हमलों में ही मुहमद डैफ ने अपनी एक आँख, एक हाथ और दोनों पैर खोए है इस्राइल का दावा है कि हमास की एक और से हमला किया गया अब प्रमुक मास्टर माइन मुहमद डैफ ही था इस्राइल की संभावित हिट लिस्ट में अबू अबेदा का नाम की शामिल है जो IQB का प्रवक्ता है जानकारों का मानना है कि हमास के कमांडरों की संख्या तकरीबन 15 है इनका प्रमुक इसमाइल हानिये है इन कमांडरों का चैन एक चुनाव परिशद की और से किया जाता है डेली मेल की मानने तो IQB हमास की एक शैनिया शाखा है इसकी कमान मारवान इसा और मुहमद डैफ संभालते है IQB जादातार सरकार के अन्य शेत्रों से हट कर संचालित होता है जो धीरे धीरे मचबूत होता जा रहा है इसराइल, फिलिस्तीन और युद के बीच ये देखना दिल्चस्प होगा कि हमास के सभी कमांडरों को कब तक इसराइल खतम कर देता है